हेलो गाइस तो आज हमने यहाँ पर ना बहुत अच्छा सा डिश बना के तैयार किया। आप देख सकते हो कितना अच्छा बना है और उतना ही टेस्टी भी बना है। तो चलो स्टार्ट करते हैं बनाना। तो आज मैंने यहाँ पर अनारसा बनाई हूँ, उसकी recipe आप लोगों के साथ मैंने शेयर कर रही हूँ। तो यहाँ पर मैंने चावल ले लिया, ये अरवा चावल है जो कच्चा चावल भी इसे बोला जाता है। तो आप कोई भी चावल ले सकते हो अरवा चावल में, मतलब टूटी भी आप ले सकते हो। यहाँ पर हमने दो बॉल चावल ले लिया है और इस चावल को ना हम पानी में भिगो के छोड़ दिया था, मतलब इसको ना कम से कम हम 20 से 25 घंटे के लिए छोड़ दिया था। तो इसको हम एक अगले दिन ही मैंने डाला था और आज जो है इसको हम इसमें से निकाल लेंगे पानी में से। तो कम से कम इसको आप 20 से 25 घंटा के लिए पानी में छोड़ दें। और ये इतना चावल फूला हुआ है कि हाथ से मसलोगे ना तो उसी में जो है ये पूरा मतलब मैदा के जैसे हो जाता है, पिस जाते हैं चावल। इस टाइप से ये फूला होना चाहिए चावल। और बीच बीच में अगर आपको लगे कि पानी में से ख़राब हो रहा है तो इसको थोड़ा पानी चेंज करते रहो। और ऊपर से ना इसको एक छन्नी से हम ढक देंगे कि इसकी जो हवा है ना जाती रहेगी अंदर तो ये ख़राब नहीं होते हैं चावल। तो इसको हमें कम से कम 20 से 25 घंटे के लिए पानी में छोड़ना है। इसके बाद देखो हमने क्या किया है, तो इसको ना आज हम इसको निकाल के इस छन्नी में डाल दिया है कि इसका जो पानी है वो निकल जाएगा और ये थोड़ा सा खिला खिला सा हो गया। तो 5-7 मिनट के बाद मैंने इसको कपड़े पे डाल दिया है। अब इसको हम पूरे में फैला देंगे सारे चावल को और इसको हम थोड़े सुखा लेंगे। तो आधा से पौन घंटा लगेगा इसको सूखने में और ये चावल जो है ना सूख जाएंगे। तो हमें बिल्कुल ही नहीं सुखाना है कि इतना अच्छे से सूख जाए कि ये फिर कड़क हो जाए, उस टाइप से नहीं सुखाना है। हमने यहाँ पर पंखे के नीचे डाला है और ये आधे घंटे में सूख जाएंगे चावल। तो देखो चावल जो है वो सूख चुका है और चावल ऐसे सूखना चाहिए कि उसमें नमी भी होना चाहिए, मतलब मॉइस्चर होना चाहिए चावल में, तो इस टाइप से सूखना चाहिए। और जब हाथ से मसलोगे तो ये देखो कैसे टूट रहे हैं, तो बिल्कुल इस टाइप से चावल को हमें सुखाना है। और इसके बाद मैं इसके पीस लूँगी, पीस को इसका मैं पाउडर बना लूँगी, चावल के आटा, चावल के आटा बना के यहाँ पर मैं तैयार कर लूँगी। यहाँ पर मैं ले रही हूँ चीनी। तो हमने जिस बॉल से चावल लिया था उसी बॉल से हमें चीनी भी लेना है। तो जितना चावल लगते हैं उतने ही इसमें चीनी भी डलते हैं, लेकिन हम इसमें थोड़ा कम डाल रहे हैं। तो यहाँ पर हमने डेढ़ बॉल चीनी ले लिया है, हम इसमें थोड़ा कम डाला है, तो मीठा आप कम ज़्यादा कर सकते हो। और यहाँ पर हम आटा जो पीस के तैयार किया है चावल के आटा, उसको मैं छान लेती हूँ। और छानने के बाद ये देखो कितना फाइन आटा तैयार हुआ है। और इसका जो भी मोटा वाला निकला है ना छानने के बाद, उसको भी हम पीस के इसमें हम डाल देंगे।
तो हमने इसको भी पीस लिया है और इसमें हमने इसको मिक्स कर दिया है। तो चावल और चीनी दोनों हमारा तैयार हो गया। चीनी को भी हमने पीस लिया है, चीनी भी पीसना चाहिए। तो जिस बॉल से हमने चावल लिया था उसी बॉल से हमने चीनी भी लिया है। दोनों चीज़ मात्रा बिल्कुल बराबर पड़ते हैं, चावल और चीनी। लेकिन हम मीठा थोड़ा कम डाला है तो हमने इसमें डेढ़ बॉल चीनी डाला है और दो बॉल हमने चावल लिया है। अब दोनों चीज़ को यहाँ पर मिक्स कर देंगे। और मैं आटा दिखाती हूँ कि इसमें देखो आटा में अभी भी मॉइस्चर है, तो मॉइस्चर होना चाहिए आटा में। और ये देखो कैसे बंध रहे हैं। तो जो चीनी और चावल दोनों को जो हमने पीस के इसमें डाल दिया है और हम इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे। और जब दो चार मिनट के बाद मिक्स करने के बाद ना हमें इस टाइप से देख लेना है कि ये लड्डू के जैसे बन रहा है कि नहीं। तो पहले आप अच्छे से इसे मिक्स कर लो, उसके बाद इसको इस टाइप से लड्डू बना के तैयार करना है। तो इसमें थोड़ा टाइम टेकिंग का काम है ये, लेकिन बनता भी है बहुत टेस्टी ये डिश। तो यहाँ पर देखो हम इस टाइप से ना सारे लड्डू बना के तैयार कर लेंगे। जितने भी आटे हैं उसके जो भी लड्डू बनेंगे, बड़े छोटे जो उस साइज़ में बनाना हो उस साइज़ में हम बना लेंगे यहाँ पर। तो इसको पूरे अच्छे से पहले हमें लड्डू बना के तैयार कर लेना है। तो इस टाइप से आप एक बार बना के देखना जिस टाइप से मैंने आपको दिखा रही हूँ। आई होप आपको थोड़ा लगा होगा कि वीडियो थोड़ा लंबा है, लेकिन स्टेप से स्टेप बाय स्टेप मैंने दिखाया है और बहुत अच्छा बन के ये तैयार होता है। तो यहाँ पर ना हम सारे लड्डू बना के पहले तैयार कर लेंगे। तो हमने यहाँ पर छः लड्डू बना लिए हैं। तो हमारे पास जितने भी आटे थे उसके छः लड्डू बन के तैयार हो चुके हैं। ये देखो, अब मैंने यहाँ पर एक कंटेनर ले लिया है और इसको हमने अच्छे से क्लीन कर लिया है। इसमें पानी नहीं होना चाहिए और इसमें हम सारे लड्डू को रख देंगे। तो इसको हम ना कम से कम चौबीस पच्चीस घंटे के लिए इस लड्डू को हमें रखना, जैसे कि हमने आज इसमें रख दिया है तो कल हमें उसी टाइम में फिर निकालना है। इसको आप चाहे तो दस दिन भी रख सकते हो, ये ख़राब नहीं होगा और अच्छा ही बनेगा। तो यहाँ पर देखो हमने नेक्स्ट डे इसको खोल के निकाल रही हूँ। तो जिस दिन मैंने रखा था उसके नेक्स्ट अगले दिन मैंने इसको डब्बे में से इस लड्डू को मैंने निकाला है। तो इस लड्डू का हम क्या करेंगे, सबको हम फोड़ लेंगे, एक एक लड्डू को सबको हम फोड़ते जाएंगे। आप अपने क्वांटिटी से बना सकते हो, मतलब कम ज़्यादा जितना बनाना हो। और सारे लड्डू फोड़ने के बाद इसमें मैं डाल रही हूँ घी। वैसे तो इसमें घी नहीं डालते हैं, लेकिन मैं थोड़ा सा इसमें घी डाल रही हूँ। इसको अगर आपको आटा को गूँथना है ना तो इसमें दूध डाल के गूंदा जाता है, लेकिन मैं इसमें छः से सात चम्मच हमने इसमें घी डाला है। घी इसलिए डाला है कि थोड़ा ये सॉफ्ट हो जाए, तो इसलिए हमने इसमें छः सात चम्मच घी डाल दिया है। तो दो दो चम्मच करके हमने इसमें घी डाला है और इसे हम मिक्स कर लिया है अच्छे से।
आटा को हमने अच्छे से मिक्स कर लिया। इसके बाद मैं इसमें डाल रही हूँ दूध। तो बिल्कुल कम मात्रा में इसमें दूध लगेगा। तो यहाँ पर हमने दो चम्मच दूध डाला है और फिर से मैं इसमें दो चम्मच और डाल रही हूँ। तो देखो इससे ज़्यादा इसमें दूध अब नहीं लगेगा क्योंकि इसमें सब कुछ परफेक्ट हो चुका है। तो अब इसमें दूध नहीं लगेगा, इसको सिर्फ आप मल मतलब इसको जितना आप वो करोगे ना उतना ये आटा अच्छे से गूंद जाएंगे। तो ये देखो यहाँ पर हमारा सॉफ्ट सा आटा बनके तैयार है और हम इसको अब बनाएंगे अनारसा। तो अनारसा बनाने के लिए मैं यहाँ पर हाथ पे ही बना रही हूँ अनारसा। तो अब क्या करें, पहले हाथ में थोड़ा सा ऑयल लगा ले, फिर आप इसको बनाइए। यहाँ पर हमने ले लिया पॉपी सीड, इसे हम खसखस भी बोलते हैं। तो इसमें अनारसा में ये पॉपी सीड की इतना टेस्ट अच्छा आता है ना, तो लोग तो इसे तिल भी लगाते हैं, वाइट वाला तिल, लेकिन हम यहाँ पर पॉपी सीड लगा लगा के बना रहे हैं। इसको टेस्ट बहुत अच्छा आता है पॉपी सीड का। तो हम छोटे छोटे पेड़े कट काट लेंगे और इसको हम फिर बना हाथ पे ही बनाते जाएंगे। इस पर आप इसके पन्नी पर भी बना सकते हो, लेकिन हमने इसको हाथ पे ही अच्छे से बना लिया है। और ज़्यादा मोटा नहीं बनाना है और ज़्यादा पतला भी नहीं बनाना है। तो आप देख सकते हो इसकी मतलब कितना इसका थिकनेस है, उस टाइप से आप इसे बना लें। तो छोटे-छोटे जैसे पेड़े काटते हैं ना, उसी टाइप से हमें इसे काट काट के हाथ पे फैला लेना है, उस पर थोड़ा सा ये पॉपी सीड लगा देना है। तो अच्छे से दबा के लगाना है कि ये चिपक जाए, उस टाइप से हमें लगा लगा किसी टाइप से बना लेना है। तो इसी टाइप से मैं यहाँ पर सारे अनारसा बना लूँगी। और ये बना बना के रखते मत जाना, नहीं तो ये चिपक जाएंगे। फिर बनाते जाना और फिर ऑयल में डालते जाना, उस टाइप से हमें इसे बनाना है। तो मैंने यहाँ पर चार से पाँच पले मैंने बना के दिखा दिया है आपको कि हमें कैसे बनाना है। तो देखो यहाँ पर हमने इसी टाइप से सारे बना लूँगी। अगर आपको लग रहा है कि हाथ में चिपक रहा है तो उसमें आप क्या करें, थोड़ा सा ऑयल लगा लें और फिर आप ये बनाते जाओ तो बिल्कुल भी नहीं चिपकेगा। और ये देखो इसी टाइप से मैं बना लेना। इसका थिकनेस अब देखना कि मैं कितना पतला रखती हूँ। मैंने ज़्यादा ना मोटा रखना है और ना ज़्यादा पतला ही बनाना है। तो मैं यहाँ पर थोड़ी सी हाथ में तेल भी लगा रही हूँ और ये हाथ में भी बिल्कुल नहीं चिपकता है। तो इस टाइप से हम यहाँ पर सारे बना लेंगे। और पॉपी सीड जो है ना उसको अच्छे से हमें चिपकाना है और हाथ में भी नहीं चिपकता है। ऑयल जो है गर्म हो चुका है तो मैं इसमें डाल रही हूँ। तो अगर कढ़ाई बड़ा हो ना तो आप दो तीन से चार डालें, ज़्यादा मत डालें एक बार में, नहीं तो ये टूट जाएंगे।
और हमें ऑयल को बिल्कुल मीडियम पे फ्लेम पे रखना है। ज़्यादा हाई फ्लेम नहीं करना है, मीडियम फ्लेम पे रखना है और इसको हमें ऐसे बनाते जाना है। तो इसको हमें पलटाना नहीं है, हम जिस साइड से डालेंगे उसी साइड से हमें ऐसे ही निकाल लेना है। अब नीचे से देखोगे सिक जाएगा ना तो ये ब्राउन सा हो जाएगा, तो आप निकाल लेना। ज़्यादा ब्राउन मत करना, नहीं तो ये हार्ड हो जाएगा फिर। तो नीचे से थोड़ा थोड़ा सा ब्राउन हो जाता है ना तो फिर आप इसे निकाल लो, इस टाइप के देख लो। तो एक साइड से वाइट रहता है और एक साइड से थोड़ा ब्राउन हो जाता है। और ये जब ठंडा होता है इतना क्रंची बनता है, इतना अच्छा लगता है खाने में। तो हम इसमें डालते भी जाएँगे और एक साइड से हम इसे निकालते भी जाएँगे। तो निकालते समय बहुत ध्यान रखना होता है कि थोड़ा सा भी होगा ना तो ये टूटने लगते हैं, क्योंकि बहुत सॉफ्ट हो जाते हैं ऑयल में डालते ही। तो इसी टाइप से हमें इसको एक एक करके निकालना है। तो एक बार में आप कम से कम तीन से चार ही डालें। अगर आपकी कढ़ाई बड़ी है तो चार से ज़्यादा ना डालें, नहीं तो ये फिर टूट जाएँगे सारे और अच्छे से नहीं बनेंगे। तो मैं यहाँ पर देखो एक मैं डालती जाऊँगी और एक साइड से मैं इसको निकालती जाऊँगी। तो जैसे नीचे से थोड़ा सब ब्राउन होगा ना तो हमें उसे निकाल लेना है, ज़्यादा ब्राउन नहीं करना है, नहीं तो ये हार्ड हो जाएँगे फिर। और इसी टाइप से हमें तेल को निकाल निकाल के सारे को निकाल लेना है। देखो कितना अच्छा सा हमारा यहाँ पर अनारसा बन के तैयार हुआ है और सो टेस्टी बनाई है अनारसा। तो आप ज़रूर इस बार ट्राई करना। और अंदर से देखो कितने जाली जाली के जैसे बने हुए हैं, तो ये बहुत टेस्टी बन के तैयार हुआ है। आप एक बार हमारे तरीके से ट्राई करके देखना, आई होप आपको ज़रूर अच्छा लगेगा। थोड़ा टाइम टेकिंग तो है इसमें, लेकिन ये बन के तैयार हो जाते हैं और बहुत टेस्टी लगते हैं खाने में। तो इसको स्टोर करके आप एक महीने भी रखोगे तो ये ख़राब नहीं होगा और जितना पुराना होगा उतना टेस्टी लगेगा ये खाने में। इसको ज़्यादा नीचे से ब्राउन मत करना और ऊपर से ये थोड़ा कच्चा ही रहता है और इसको हम पलटाते नहीं हैं, जिस साइड से डालते हैं उसी साइड से हम निकालते हैं।